दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक बटन को हिट करते हुए कर दीजिए चैनल को शेयर और सब्सक्राइब, क्योंकि कॉम्पिटेटिव एग्जाम से रिलेटेड इस प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूं। आज के इस लेक्चर में हम गणित शिक्षण और उनकी शिक्षण विधियों के बारे में चर्चा करेंगे। यहाँ पर गणित के प्रश्न को आप अपने स्तर पर पॉज करके हल कर सकते हो।
पहला प्रश्न, यदि 12 पेनों का क्रय मूल्य 16 पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ या हानि प्रतिशत बराबर है। इस प्रश्न को आप सॉल्व करोगे तो 12 पेनों का जो क्रय मूल्य है वो 16 पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है। ऐसी स्थिति में हानि होगी तो हानि होगी तो यहाँ पर 16 पे हानि होगी और जो दोनों का डिफरेंशियल है वो 4 आ जाएगा और गुणा 100। इसको आप सॉल्व करोगे तो 25% की हानि होगी। Second option is the correct answer. दूसरा प्रश्न, संख्या एक सात जीरो छः पाँच आठ जीरो नौ में सात, छः और नौ के स्थानीय मानों का योग बराबर है। यहाँ पर सात का स्थानीय मान देखेंगे तो सात के बाद में जितने भी डिजिट है उसकी जगह शून्य लगा देंगे और उसके बाद में यहाँ पर छः है, छः के बाद में जितने भी डिजिट है उसके बाद में शून्य लगा देंगे और नौ के बाद में जितने भी डिजिट है, नौ के बाद कोई डिजिट नहीं, इन सारी संख्याओं को आप जोड़ोगे तो यहाँ पर लास्ट वाला ऑप्शन इसका सही आंसर निकलेगा। अगला प्रश्न, एक कुर्सी को सात सौ बीस रुपये में बेचने पर दुकानदार को पच्चीस प्रतिशत की हानि होती है, वह इस कुर्सी को कितने रुपए में बेचे कि उससे पच्चीस प्रतिशत का लाभ हो। ऐसे प्रश्न को हल करने का सीधा तरीका सात सौ बीस चाहिए क्या पच्चीस प्रतिशत का लाभ, एक सौ पच्चीस ऊपर चला जाएगा और होती है हानि जब सात सौ बीस रुपये में बेचते हैं तो पिछहत्तर नीचे चला जाएगा। इसको आप सॉल्व करोगे तीन पच्चीस का भाग और इसमें जाएगा पाँच बार, इसको सॉल्व करोगे तो सॉल्व करोगे तो यहाँ पर बारह सौ उत्तर आएगा जो कि बिल्कुल सही आंसर है। चौथा प्रश्न, वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जो पूर्ण वर्ग हो तथा दस, बारह, पंद्रह और अठारह से विभाज्य हो। तो यहाँ पर ऐसी छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करने के लिए पहले तो हमें ऑप्शन में देखना कि वह संख्या पूर्ण वर्ग होनी चाहिए। चारों ऑप्शन में भी जो संख्या दे रखी है वो पूर्ण वर्ग है, यानी चारों ही ऑप्शन सही हो सकते हैं। दूसरा तरीका यहाँ पर दस, बारह और पंद्रह और अठारह, यानी छोटी से छोटी छोटी संख्या यहाँ पर नौ सौ या नौ सौ में इन संख्याओं का भाग देंगे तो सभी का भाग जाता है, यानी यहाँ पर चार ऑप्शन में से नौ सौ सबसे छोटी से छोटी संख्या है जो इन सभी संख्याओं से विभाज्य है। Fourth option is the correct answer.
अगला प्रश्न, किसी आयताकार खेत का विकर्ण सत्रह मीटर है तथा परिमाप छियालीस मीटर है तो इस खेत का क्षेत्रफल क्या होगा। यहाँ पर चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसको आप यहाँ पर जो विकर्ण सत्रह मीटर दे रखा है और परिमाप छियालीस मीटर दे रखा है, परिमाप बराबर टू लंबाई प्लस चौड़ाई लगा करके बराबर छियालीस रख करके आप एल प्लस बी यानी लंबाई और चौड़ाई का आप मान ज्ञात करोगे और उसके बाद में आप लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर बराबर विकर्ण का स्क्वायर लगा करके फॉर्मूले से आप इसको हल करोगे तो यहाँ पर एक सौ बीस बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर आएगा। अगला प्रश्न, एक समकोण के मूल्य के पच्चीस प्रतिशत के दो तिहाई का मूल्य क्या होगा। यहाँ पर चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसको सॉल्व करोगे नब्बे समकोण का जो मान होता है इसका पच्चीस प्रतिशत बट्टा सौ और इसका दो तिहाई
इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पर पंद्रह आएगा, बिल्कुल सही आंसर। सातवां प्रश्न, तीन बटा पाँच मीटर का सेंटीमीटर में मान होगा, यानी एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। इसको सॉल्व करोगे, सौ से गुणा करोगे तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन साठ सेमी बिल्कुल सही आंसर आएगा।
है। अगला प्रश्न, एक समांतर चतुर्भुज है, दिया गया है कि ओ ई चार सेमी है तथा एच एल पी ई से पाँच सेमी ज़्यादा है, तो ओ एच का मान क्या होगा। यहाँ पर एक समांतर चतुर्भुज होता है, उसके दो विकर्ण जो एक दूसरे को समान दूरी पर समद्विभाजित करते हैं। यहाँ पर ओ और ई चार सेमी है तो ओ और पी का मान भी चार सेमी होगा, यानी पी और ई का जो मान होगा वो आठ सेमी होगा। ठीक उसी प्रकार एच और एल का जो मान होगा वो पी और ई से पाँच सेमी ज़्यादा होगा, तो यहाँ पर एच और एल का मान तेरह सेमी हो जाएगा। यानी पूछा गया है ओ और एल का, यानी तेरह में दो का भाग देंगे तो छः पॉइंट पाँच, जो कि पहला ऑप्शन है, बिल्कुल सही आंसर।
अगला प्रश्न है, किसी धन का चार वर्ष का साधारण ब्याज मूलधन का एक बटा पाँच है तो वार्षिक ब्याज की दर होगी। इसको आप सॉल्व करोगे तो यहाँ पर धन सौ मान लेंगे, चार वर्ष और दर हमें नहीं पता, बटा सौ बराबर वह उस धन का जो ब्याज प्राप्त होगा वो सौ का एक बटा पाँच। इसको सॉल्व करोगे तो थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर आएगा। अगला प्रश्न है, पंद्रह संख्याओं का औसत चालीस है, उनमें से प्रथम आठ संख्याओं का औसत तीस है और अंतिम आठ संख्याओं का औसत पचास है, तो आठवीं संख्या का मान क्या होगा। तो इसको सॉल्व करेंगे तो पंद्रह को जो पंद्रह संख्या है उनका योग आ जाएगा, पंद्रह गुना चालीस करेंगे तो जितने भी संख्या थी उनका योग आ जाएगा, और आठ संख्याओं का औसत तीस है तो इनका जोड़ेंगे तो प्रथम आठ संख्याओं का योग आ जाएगा और अंतिम आठ संख्या आठ को पचास से गुणा करेंगे तो अंतिम आठ संख्याओं का योग हो जाएगा। इन दोनों को आप जोड़ोगे और इसमें से घटा दोगे तो आठवीं संख्या प्राप्त हो जाएगी जो कि चालीस है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। गणित सभी विज्ञानों का द्वार एवं कुंजी है, यह कथन किसका है? पहला ऑप्शन रोजर बेकन का, दूसरा ऑप्शन हैमिल्टन का, तीसरा ऑप्शन प्लेटो का और चौथा ऑप्शन रसेल का। तो ये जो कथन है वो रोजर बेकन का है। First option is the correct answer.
अगला प्रश्न।
मौखिक गणित शिक्षण लाभदायी होता है क्योंकि इसमें पहला ऑप्शन एकाग्रता बढ़ती है, दूसरा ऑप्शन क्रमबद्धता आती है, तीसरा ऑप्शन स्वावलंबन की भावना का विकास होता है, चौथा ऑप्शन स्वच्छता एवं शुद्धता आती है। जब मौखिक गणित की बात करें, ओरल मैथमेटिक्स की बात करें तो उसमें एकाग्रता बढ़ती है। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न, छोटी कक्षाओं में गणित विषय में रुचि उत्पन्न करने के लिए पढ़ाए जाने वाला तरीका होना चाहिए। कैसे तरीके से छोटी कक्षा में हमें पढ़ाना चाहिए? पहला मनोरंजक एवं खेल संबंधी, दूसरा रटने का, तीसरा आगमन का और चौथा निगमन विधि का। तो यहाँ पर छोटे बच्चों को पढ़ाने का जो सबसे उपयुक्त तरीका है मनोरंजन एवं खेल संबंधी, फर्स्ट ऑप्शन। अगला प्रश्न है, छात्र गणितीय गणनाओं में गति प्राप्त कर सकते हैं।
बिल्कुल सही आंसर।
गणितीय जो मैथमेटिकल जो नंबरिकल सिस्टम होता है उसमें बच्चे किस प्रकार स्पीड प्राप्त कर सकते हैं? तो ऐसे में सेकेंड ऑप्शन मौखिक कार्य द्वारा, मौखिक कार्य से सबसे ज़्यादा गति है वो प्राप्त होती है। सेकेंड ऑप्शन यहाँ सही आंसर है। अगला प्रश्न, उपचारात्मक शिक्षण की जरूरत होती है। पहला ऑप्शन मंदबुद्धि बच्चों के लिए, दूसरा ऑप्शन पिछड़े बच्चों के लिए, तीसरा ऑप्शन सामान्य बच्चों के लिए और चौथा ऑप्शन उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन उपयुक्त सभी।
अगला प्रश्न, दो संख्याओं का महत्तम समाप्राप्य आठ है और नीचे दी गई संख्याओं में कौन सी संख्या इन संख्याओं का लघुत्तम समाप्राप्य नहीं हो सकता है? तो यहाँ पर साठ, फोर्थ ऑप्शन नहीं हो सकता। अगला प्रश्न, दशमलव संख्या चार सात छः पॉइंट दो आठ नौ में नौ का स्थानीय मान होगा। यहाँ पर चार ऑप्शंस दे रखे हैं और चार ऑप्शंस में नौ का जो स्थानीय मान है वो पॉइंट के थर्ड प्लेस पे, पॉइंट के तीसरे नंबर पे है, तो इसलिए यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन नौ बटा वन थाउजेंड होगा। अगला प्रश्न, एक डेकामीटर में कितने मीटर होते हैं? पाँच, दस, सौ और पचास। तो एक डेकामीटर में दस मीटर होते हैं। सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? दो परिमेय संख्याओं का योग एक परिमेय संख्या होगा, एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्याओं का योग एक अपरिमेय संख्या होगा और दो अपरिमेय संख्याओं का योग एक परिमेय संख्या होगा और चौथा ऑप्शन दो अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या होगा। तो यहाँ पर जो गलत कथन है वो है थर्ड, दो अपरिमेय संख्याओं का योग एक अपरिमेय संख्या न होकर के दो अपरिमेय संख्याओं का जो योग होता है वो हमेशा अपरिमेय संख्या ही होता है। थर्ड ऑप्शन यहाँ गलत है। चलिए अगले प्रश्न की ओर, गणित में किस विधि में हम प्राय सूत्र एवं नियमों की सहायता लेते हैं? चार ऑप्शन, संश्लेषण विधि, विश्लेषण विधि, आगमन विधि और निगमन विधि। तो यहाँ पर जो सूत्र और नियमों का जो हम प्रयोग करते हैं गणित में वो निगमन विधि में करते हैं। फोर्थ ऑप्शन यहाँ बिल्कुल सही आंसर। अगला प्रश्न, गणित सभ्यता और संस्कृति का दर्पण है, यह कथन किसका है? तो पहला ऑप्शन हॉगवेहन का, दूसरा ऑप्शन कॉपर हेफन का, तीसरा ऑप्शन ब्लूम का और चौथा ऑप्शन बेंजामिन का। तो यहाँ पर यह कथन है वो हॉगवेहन का है। चलिए अगले प्रश्न की ओर, वह उद्देश्य जो शिक्षक गणित पढ़ाने के बाद कक्षा में ही प्राप्त कर लेता है उसे कहा जाता है। जो कक्षा में प्राप्त करता है वो उद्देश्य सांस्कृतिक उद्देश्य, दूसरा ऑप्शन शिक्षण उद्देश्य, तीसरा ऑप्शन सामाजिक उद्देश्य, चौथा ऑप्शन उपयुक्त सभी। जो कक्षा में जो उद्देश्य प्राप्त कर लेता है वो शिक्षण उद्देश्य, सेकंड ऑप्शन यहाँ बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न, गणित शिक्षण में मूल्यांकन में ब्लूप्रिंट है। पहला ऑप्शन विद्यालय की आधारशिला, दूसरा ऑप्शन प्रश्न पत्र निर्माण की आधारशिला, तीसरा ऑप्शन शिक्षण की आधारशिला और चौथा ऑप्शन छात्रों की आधारशिला। तो जो ब्लूप्रिंट होता है वो प्रश्न पत्र निर्माण की आधारशिला होती है। सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। अगला प्रश्न, गणित में श्रव्य दृश्य सामग्री का प्रयोग किया जाता है। पहला ऑप्शन बालकों को लुभाने के लिए, दूसरा ऑप्शन बालकों को विशेष से परे ले जाने के लिए, परे यानी दूर ले जाने के लिए, तीसरा ऑप्शन बालकों की रुचि जागृत करने के लिए और चौथा ऑप्शन बालकों के मनोरंजन के लिए। जो श्रव्य दृश्य सामग्री हम क्लास में बच्चों को पढ़ाने के लिए यूज करते हैं उसका जो मेन उद्देश्य है वो होता है बच्चों में पढ़ाई के प्रति रुचि जागृत करना। थर्ड ऑप्शन यहाँ बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न, ज्ञान संबंधी प्राप्य उद्देश्य के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला ऑप्शन गणितीय प्रत्ययों का सही अनुप्रयोग, दूसरा ऑप्शन गणितीय चिन्ह का ठीक ठीक पहचानना और तीसरा ऑप्शन गणित के विकास की जानकारी में रुचि होना, चौथा ऑप्शन गणितीय सिद्धांत की सही समझ। जब ज्ञानात्मक उद्देश्य की बात करें तो यहाँ पर गणित के सिद्धांत की सही समझ, फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। अगला प्रश्न, यदि किसी वर्ग की भुजा को दोगुना कर दिया जाए तो उसका क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो ऐसे में उसका जो क्षेत्रफल होगा वो चार गुना हो जाएगा, या थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर।
अगला प्रश्न, दिए गए त्रिभुज ए बी सी में ओ बी और ओ सी क्रमशः कोण बी और सी के समद्विभाजक है, तो कोण बी ओ और सी का मान होगा। यहाँ पर कोण ओ का मान ज्ञात करना है, तो यहाँ पर जो कोण दे रखे हैं, ए कोण दे रखा है जो 40 डिग्री का है, तो बी और जो सी है उसके जो कोण का माप होगा वो 180 में से 40 निकालेंगे, 140 बचेगा और एक चा-, 140 को हम 2 से डिवाइड करेंगे तो सितर सितर हो जाएंगे, यानी बी कोण भी 70 और सी कोण भी 70 हो जाएगा। और बी कोण दो पार्ट में और डिवाइडेड हो जाएगा तो 35, यानी बी कोण का जो हाफ भाग होगा 35 और सी कोण का जो हाफ भाग होगा 35 होगा। यहाँ पर बी और सी इन दोनों का मान 35 होगा, तो ओ कोण का मान ज्ञात करने के लिए 180 में से हम 70 को घटाएंगे तो पीछे 110 बचेगा, तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन 110 बिल्कुल सही आंसर।
अगला प्रश्न, 1200 का 5% 100 के 15% का कितना प्रतिशत होगा। यहाँ पर सबसे पहले 1200 का 5% और फिर 100 का 15%, दोनों को निकाल करके दोनों को एक दूसरे से कंपैरिजन करेंगे तो 400% आएगा, जो कि फोर्थ ऑप्शन है, बिल्कुल सही आंसर।
अगला प्रश्न, चित्र में कोण ए का माप ज्ञात करें, तो यहाँ पर ए कोण है वो ए का माप ज्ञात करना है। कोण बी का जो एक रिजु कोण है उसका आउटसाइड का माप दे रखा है, इनसाइड का नहीं रखा। ठीक उसी प्रकार सी का भी आउटसाइड का माप दे रखा है, इनसाइड का नहीं रखा। ऐसे में दोनों को 180 में से घटाएंगे तो सी का इनसाइड का आ जाएगा और बी का इनसाइड का आ जाएगा कोण। फिर उनको 180 में से घटाओगे तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन 52 बिल्कुल सही आंसर आएगा। अगला प्रश्न, एक आदमी 550 रुपये की एक साइकिल खरीदता है और उस साइकिल को 10% के लाभ में बेचना चाहता है तो कितने रुपए में बेचे। ऐसी स्थिति में 550 का 10% 110 बटा सौ सॉल्व करोगे, इसको गुणा करोगे तो 605 आएगा, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करते हुए कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि कॉम्पिटेटिव एग्जाम से रिलेटेड इस प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूं। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।